तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है ना, उसका पार्ट 11 है, जिसमें हम लोग चैप्टर नंबर 11 के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं। तो आगे क्या करना है आप लोग को मालूम ही होगा, सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को एक एक करके ध्यान से देखना है और अपने हिसाब से सबसे पहले आप लोग सोच समझ कर आंसर दीजिएगा उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का, फिर मैं आप लोग को सही आंसर तो बताऊँगी ही, ठीक है। तो मेरे आंसर से मिलाकर और लास्ट में आप अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं। और वीडियो को शेयर करना ना भूलें, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब फटाफट कर लीजिए ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक। तो चलिए अब वीडियो की शुरुआत करते हैं। हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, समझना है, उसके साथ साथ उसका सही आंसर याद करते चलना है, ठीक। तो चलिए, हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए यहाँ पर ऑलरेडी चैप्टर का नाम लिखा हुआ है, गुबार खातिर से तीन खतूत। गुबार खातिर क्या है? ये खतूत यानी कि चिट्ठी का, लेटर्स का किताब है, ठीक, जिसमें से आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में तीन खतूत पढ़ना था और इसीलिए चैप्टर का क्या नाम रख दिया गया है, गुबार खातिर से तीन खतूत, यानी कि गुबार खातिर नाम का ये जो किताब है खतूत का, ख़त का, इसमें से तीन खतूत पढ़ना है आप लोगों को, ठीक, जो कि मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। पढ़े हैं तो सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोग आसानी से इन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला सवाल है कि गुबार खातिर में कितने खतूत हैं। ये जो गुबार खातिर नाम का खतूत का किताब है ना, इस किताब में टोटल कितने खतूत हैं? तो मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि इस गुबार खातिर नाम की ख़त की किताब में टोटल चौबीस खतूत हैं, ट्वेंटी फोर ख़त पत्र यानी कि लेटर है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि गुबार खातिर मकतूब के मकतूब निगार कौन है, यानी कि गुबार खातिर ये जो खतूत का किताब है, ख़त का किताब, तो इसके राइटर कौन है, ख़त लिखने वाले कौन है, किसने लिखा था? तो ऑप्शन ए में है देखिए A P J Abdul Kalam Azad, B में है अबुल कलाम आज़ाद, सी में है सलाम बिन रज़ाक और डी में है ख्वाजा हसन निज़ामी। तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ इसका सही जवाब हो जाएगा option number B, Abul Kalam Azad. यहाँ पर आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है, ए पी जे अब्दुल कलाम आज़ाद अलग हैं और अबुल कलाम, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अलग हैं, ठीक। तो ये जो गुबार खातिर नाम का खतूत का किताब था ना, वो लिखा गया था अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ऑप्शन नंबर बी हो गया आप लोग का सही जवाब। तीसरा सवाल है कि भारत छोड़ो तहरीक कब हुआ? भारत छोड़ो ये जो आंदोलन है ये कब हुआ था, कौन से सन में? ऑप्शन ए में उन्नीस सौ उनतालीस, बी में उन्नीस सौ चालीस, सी में उन्नीस सौ इकतालीस और डी में उन्नीस सौ बयालीस। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर चार है कि सदीक मुकर्रम कौन है? ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब चैप्टर पढ़ा रही थी। तो सदीक मुकर्रम जो है ना वो है हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी। हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी के नाम ही मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है ना चौबीस खतूत लिखे थे, जिसका नाम रख दिया गया, मतलब उस खतूत का किताब बना दिया गया गुबार खातिर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है सवाल नंबर पाँच, कि दर्ज ज़ैल में से कौन मौलाना आज़ाद का अख़बार नहीं है। मतलब इसमें से आप लोग को बताना है चारों ऑप्शन में से कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का लिखा हुआ अखबार नहीं, मतलब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का अखबार नहीं है, ये आप लोग को बताना है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए खलक। बाकी लिसानुल सिद्क और अल हिलाल और अल बलाग, ये तीनों जो है ना मौलाना अबुल कलाम का अखबार है, बाकी खलक नहीं है। तो option number A is your right answer. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सिक्स है कि गुबार खातिर के खतूत किस जेल में लिखे गए थे। गुबार खातिर में जो चौबीस के चौबीस खतूत है, ख़त हैं, उसको किस जेल में बैठकर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद लिखे थे, यही आप लोग को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है कराची का जेल, बी में है अहमदनगर जेल, सी में है मुजफ्फरपुर जेल और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अहमदनगर की जेल में बैठकर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद गुबार खातिर के सारे खतूत लिखे थे। सात नंबर सवाल है कि मौलाना आज़ाद कौन सी चाय पीते थे। ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है ना वो चीन की चाय पीते थे। तो option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं, आठ नंबर सवाल है कि वाइट जैस्मिन को उर्दू में क्या कहते हैं। ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। वाइट जैस्मिन को उर्दू में क्या कहते हैं आप लोग बताइए। ऑप्शन ए में है सफ़ेद चमेली, बी में है यास्मीन सफ़ेद, सी में है यास्मीन ठेठ और डी में हो जाएगा आप लोग का गोरी चमेली। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, गोरी चमेली। ठीक है, उर्दू में कहा जाता है गोरी चमेली वाइट जास्मिन को। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर नाइन है कि मौलाना आज़ाद किस उम्र में कांग्रेस के सदर हुए थे। ठीक है, तो किस उम्र में, ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। वो हुए थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है ना वो कांग्रेस के सदर बने थे पैंतीस साल की उम्र में। Option number A is right answer. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर दस कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का असल नाम क्या है, रियल नेम। तो ये आप लोग जानते ही होंगे, ये तो बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मोहिउद्दीन। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर इलेवन कि मौलाना आज़ाद के वालिद का नाम यानी कि पिताजी का नाम क्या है। ऑप्शन ए में है मोहिउद्दीन, बी में है फिरोजुद्दीन, सी में है खैरुद्दीन और डी में है ज़ैनुल आबिदीन। तो इसका सही जवाब, सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number C Khairuddin. Maulana Azad के वालिद का नाम था खैरुद्दीन। सवाल नंबर ट्वेल्व है कि मौलाना आज़ाद किस मुल्क में पैदा हुए। तो ये आप लोगों को बहुत ज़्यादा आसान है, फटाफट बताइए तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी मक्का मुकरमा में मौलाना आज़ाद की पैदाइश हुई थी। आगे बढ़ते हैं, थर्टीन नंबर सवाल है कि मौलाना आज़ाद का तारीख़ी नाम क्या है। ये भी आप लोगों को मालूम होगा, बहुत ज़्यादा सिंपल सा सवाल है, ये आप लोगों को ऑलरेडी मैं बता चुकी हूँ। मौलाना आज़ाद का जो तारीख़ी नाम है ना वो है Firoz Bakht. Option number D is right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अबुल कलाम आज़ाद कब पैदा हुए ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में अट्ठारह सौ अट्ठासी, बी में है सत्रह सौ अट्ठासी, अठारह ऑप्शन ए में है, एक मिनट, ऑप्शन ए में अठारह सौ छियासी, बी में सत्रह सौ अट्ठासी, सी में है अठारह सौ अट्ठासी और डी में है सत्रह सौ छियासी। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी अट्ठारह सौ अट्ठासी में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की पैदाइश हुई थी।
सवाल नंबर फिफ्टीन है, यानी कि पंद्रह, कि उन्नीस सौ तीन, एक मिनट यहाँ पर तीस नहीं रहेगा, उन्नीस सौ तीन होगा, ठीक। उन्नीस सौ तीन में महज़ पंद्रह बरस की उम्र में उन्होंने कौन सा रिसाला शाये किया? यहाँ पर आप लोग को बताना है कि उन्नीस सौ तीन में जो है ना मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पंद्रह साल के हो गए थे, तो पंद्रह बरस की उम्र में उन्होंने कौन सा रिसाला, कौन सा पत्रिका प्रकाशित कर दिया? ऑप्शन ए में है अल हिलाल, बी में है अल बलाग, सी में है लिसानुल सिद्क और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी लिसानुल सिद्क। पंद्रह साल की उम्र में ही जो है ना मौलाना अबुल कलाम आज़ाद लिसानुल सिद्क नाम का ये पत्रिका रिसाला प्रकाशित कर दिए थे। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर सिक्सटीन की कितने बरस की उम्र में मौलाना आज़ाद बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिए थे? ये भी बहुत ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है, पंद्रह साल की उम्र में। Option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तकरीबन कितने महीने मौलाना आज़ाद कराची में नज़रबंद रहे थे? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी चौवालीस महीने। तकरीबन चौवालीस महीने मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को जेल मतलब नज़रबंद रखा गया था। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर एटीन कि उन्नीस सौ बारह में मौलाना आज़ाद का अखबार अल हिलाल कहाँ से निकाला गया? तो वो निकाला गया था अल हिलाल नाम का ये जो अखबार है ना, ये निकाला गया था कहाँ से? तो कलकत्ता से। Option number A is right answer. आगे बढ़ते हैं अगला सवाल है कि अबुल कलाम आज़ाद की शादी किससे हुई थी? तो अबुल कलाम आज़ाद की शादी हुई थी मोहतरमा जुलेखा बेगम से। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर ट्वेंटी कि किस साल मौलाना आज़ाद कांग्रेस के सदर मुंतखब हुए? यानी कि किस साल मौलाना आज़ाद जो है ना वो कांग्रेस के सदर बने, यही आप लोग को बताना है। ऑप्शन ए में उन्नीस सौ छियासी, बी में उन्नीस सौ सैंतीस, सी में उन्नीस सौ तेईस और डी में है उन्नीस सौ अट्ठारह। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ तेईस में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कांग्रेस के सदर बने थे। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर ट्वेंटी वन कि किस साल मौलाना आज़ाद मिस्र, तुर्की और इराक़ के सफ़र पर रवाना हुए थे? तो ये मिस्र, तुर्की और इराक़ के सफ़र पर रवाना हुए थे कब? उन्नीस सौ आठ में। Option number D is your right answer. और उन्नीस सौ आठ में ही मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के वालिद का इंतकाल हो गया था, ये भी आप लोग को याद रखना है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर ट्वेंटी टू कि अल हिलाल के बदले में कौन सा रिसाला शाये हुआ? अल हिलाल जो है ना बंद हो गया, ये जो अखबार है जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अखबार निकाले थे ये बंद हो गया, लेकिन इसके बदले में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद फिर से नया रिसाला, नया पत्रिका जो है वो प्रकाशित किए, उसका नाम आप लोग को बताना है। तो उसका नाम है अल बलाग। Option number C is your right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि अल हिलाल किस साल बंद हुआ? अल हिलाल नाम का ये जो रिसाला है पत्रिका, ये किस साल बंद हो गया, यही आप लोग को बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ चौदह में ही बंद हो गया था।
सवाल नंबर ट्वेंटी फोर है कि किस साल मौलाना आज़ाद महात्मा गांधी के बुलावे पर कांग्रेस और खिलाफत तहरीक में शरीक हुए? महात्मा गांधी किस साल मौलाना आज़ाद को बुलाए थे, जिनके बुलावे पर मौलाना आज़ाद जो है ना कांग्रेस और खिलाफत तहरीक में शरीक हो गए, शामिल हो गए, यही आप लोगों को बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ बीस में महात्मा गांधी बुलाए थे मौलाना आज़ाद को, जिसके बाद से मौलाना आज़ाद आकर कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर लिए और खिलाफत तहरीक में भी शरीक हो गए। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी फाइव है कि कितने सालों तक वह कांग्रेस के सदर बने रहे? मौलाना आज़ाद कितने सालों तक कांग्रेस के सदर बने रहे? तो इसका भी आंसर आप लोगों को मालूम होगा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा क्वेश्चन है ये। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छः सालों तक। ठीक, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम कौन है? ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को बताई थी जब मैं आप लोगों को पढ़ा रही थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को पहली बार हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम घोषित किया गया, यानी कि वज़ीर तालीम बनाया गया। ठीक, शिक्षा मंत्री। अगला सवाल है सवाल नंबर ट्वेंटी सेवन कि मौलाना आज़ाद की वफ़ात कब हुई, उनकी मौत कब हो गई थी? तो देखिए ऑप्शन ए में है सोलह जून, ये सोलह जो है ना इधर आ जाएगा, सोलह जून उन्नीस सौ तिरपन, बी में है बाईस फरवरी उन्नीस सौ अंठावन, सी में है पाँच मई उन्नीस सौ अड़तालीस और डी में है तेरह जुलाई उन्नीस सौ तिरसठ। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी, बाईस फरवरी उन्नीस सौ अंठावन को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का इंतकाल हो गया। ठीक, option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन कि दर्ज ज़ैल में से कौन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का लिखा हुआ किताब नहीं है? इनमें से कौन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का लिखा हुआ किताब नहीं है, यही आप लोगों को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है तज़किरा, बी में है तर्जुमा तर्जुमानुल कुरान, सी में है इंडिया वंस फ्रीडम और डी में है गुबार खातिर। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि इन चारों ऑप्शन में से कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जिसमें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का लिखा हुआ किताब ना हो। चारों का चारों मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा ही लिखा गया है। तज़किरा हो गया, तर्जुमानुल कुरान हो गया, इंडिया वंस फ्रीडम हो गया, गुबार खातिर हो गया, ये चारों का चारों किताब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा ही लिखा गया है। तो अब आप लोग कहेंगे तो फिर सही जवाब क्या हो जाएगा, सही ऑप्शन? तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि ये हमसे गलती हुआ ना टाइप करने में, लेकिन जब आप लोग एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा ना तो वो ऑप्शन देगा जिसमें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का लिखा हुआ किताब ना हो। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए ये चारों का चारों किताब जो है ना मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का लिखा हुआ है। तो अगर आप लोग एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछता है तो बाकी तीन ऑप्शन में से तीन ऑप्शन में तो इनमें से तीन कोई दिया रहेगा, या तो तज़किरा दे देगा, तर्जुमानुल कुरान, इंडिया वन फ्रीडम, मतलब तीन ऑप्शन में तो इन चारों में से कोई तीन उठा कर दे देगा। और जो सही आप लोग का जवाब होगा, जो सही ऑप्शन उसमें मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का लिखा हुआ किताब नहीं देगा, तो वही हो जाएगा आप लोग का आंसर।
तो ये था चैप्टर नंबर 11 का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने में मज़ा आया, समझ में आया, तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दे। अभी तक नहीं शेयर किए हैं तो चारों तरफ शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ठीक। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।